अब हमें दोस्तों क्या करना है, हमारा जो ये पबजी गेम है इसको यहाँ से हमें ओपन करना है। देख सकते हैं हमारा जो गेम है यहाँ पर भी शो हो रहा है। दोस्तों क्या आप भी ऑनलाइन gaming करना चाहते हो या gaming की वीडियो को youtube पर चलाकर पैसा कमाना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है। आज संडे था तो मैंने सोचा क्यों ना अपने मोबाइल में जो पबजी गेम है वो प्ले किया जाए और इस मोबाइल की हेल्प से अपने लैपटॉप से मिररिंग करके किस तरीके से वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं, किस तरीके से स्ट्रीम करते हैं youtube या अदर सोशल साइट पर, वो सभी चीजें सिखाई जाए। तो आज की वीडियो बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होने वाली है आप लोगों के लिए, वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है gaurav, स्वागत है आपका मेरे youtube चैनल gaurav vlogs पर। तो gaming करने के लिए दोस्तों क्या क्या चीजों की जरूरत पड़ेगी, पॉइंट टू पॉइंट बता रहा हूं। इन सभी चीजों को आप अपने पास कलेक्ट करके रख लीजिएगा। पहला आता है आपका मोबाइल। इस मोबाइल में हमें पबजी इंस्टॉल कर लेना है, आपके मोबाइल में इंस्टॉल ऑलरेडी होगा। और हमारे इंटरनेट की, और इंटरनेट काफी अच्छी स्पीड का होना चाहिए, एक लैपटॉप होना चाहिए और आपके मोबाइल का जो चार्जर है उसकी जो डेटा केबल होती है ना, वो डेटा केबल आपके पास होनी चाहिए। एक DOUWAN APPLICATION होनी चाहिए, वो APPLICATION कैसे इंस्टॉल करते हैं वो मैं आगे बताऊंगा। OBS STUDIO की APPLICATION होनी चाहिए, सस्ता सा कोई भी हेडफोन या कोई भी माइक होना चाहिए। बाकी एलगाटो वगैरह इतने महंगे महंगे आइटम खरीदने की कोई जरूरत नहीं है। अब सेटअप कैसे करें, कहानी आ जाती है यहां पर। तो सबसे पहले अपने माइक को अपने लैपटॉप में लगा देना है। उसके बाद अपने मोबाइल के चार्जर की जो डेटा केबल होती है ना, उसका एक पोर्ट अपने मोबाइल में कनेक्ट कर लेना है और एक पोर्ट अपने लैपटॉप में कनेक्ट कर लेना है। यहां तक कहानी फिक्स हो गई। और दोस्तों आप अपने मोबाइल में एक DOUWAN APPLICATION आती है मिररिंग के लिए, उसको इंस्टॉल कर लेना। कैसे इंस्टॉल की जाती है मैं आगे आपको बताऊंगा। लैपटॉप में भी इसी APPLICATION को इंस्टॉल कर लेना है, DOUWAN APPLICATION जो आती है। और लास्ट में OBS APPLICATION को भी अपने लैपटॉप में इंस्टॉल कर लेना है। किस तरीके से करेंगे वो मैं आगे बताऊंगा। DOUWAN APPLICATION का और OBS STUDIO की APPLICATION का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां से आप सीधा रिडायरेक्ट होकर इन APPLICATION को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब बारी आती है इन APPLICATIONS को इंस्टॉल करने की कि इंस्टॉलेशन करने का पूरा प्रोसेस क्या है। तो सबसे पहले अपना मोबाइल उठाएंगे, मोबाइल में DOUWAN APPLICATION को इंस्टॉल करेंगे। उसको इंस्टॉल करने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है, DOUWAN APPLICATION को सर्च करना है और इंस्टॉल कर लेना है। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर भी आप इस APPLICATION को इंस्टॉल कर सकते हैं। अब लैपटॉप में भी DOUWAN APPLICATION को इंस्टॉल कर लेना है। उसके लिए क्रोम में जाकर सर्च करना है DOUWAN, इस वाले लिंक पर जाकर क्लिक करना है। यहां पर आपको इस तरीके का कुछ इंटरफेस शो होगा और आपको यहां पर अलग अलग ऑप्शन डाउनलोड करने के शो होंगे। आपको विंडोज 64 बिट पर क्लिक करके अपने लैपटॉप की किसी भी लोकेशन में इसको डाउनलोड कर लेना है, फिर इसको इंस्टॉल कर लेना है। और जो मैकबुक यूजर है या एप्पल वाला लैपटॉप चलाते हैं उनको मैक ओएस ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है इस APPLICATION को और इंस्टॉल कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों हमने अपने मोबाइल और लैपटॉप दोनों में DOUWAN APPLICATION को इंस्टॉल कर लिया डाउनलोड करके। अब बारी आती है OBS STUDIO APPLICATION को डाउनलोड करने की अपने लैपटॉप में। तो आपको कुछ नहीं करना है, क्रोम में जाना है, वहां सर्च करना है OBS STUDIO, दिए हुए लिंक पर क्लिक करना है। यहाँ पर नीचे अलग अलग ऑप्शन शो हो रहे होंगे। अगर आपका विंडोज लैपटॉप है तो आपको विंडोज पर क्लिक करके APPLICATION को डाउनलोड कर लेना है, और अगर आपका एप्पल का लैपटॉप है तो मैक ओएस पर क्लिक करके आपको इस APPLICATION को डाउनलोड कर लेना है और इंस्टॉल कर लेना है। अब दोस्तों थोड़ा सा दिमाग लगाकर OBS STUDIO में कुछ सेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर OBS STUDIO को ओपन करना है, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको शो होगा। यहाँ पर आपको scene, source, audio mixer, scene transition and control जैसे जो पोर्शंस हैं वो शो हो रहे होंगे। अब जो जो मैं आपको बता रहा हूं बस उनको स्टेप्स को आपको ध्यान से समझना और फॉलो करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम सीन क्रिएट करेंगे। तो सीन क्रिएट करने के लिए आपको ये जो सीन वाला पोर्शन दिखाई दे रहा है, इसमें जो प्लस का ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ओके कर देना है। आपका सीन देख सकते हैं क्रिएट हो चुका है। अब आपको यहां पर एक सोर्स वाला पोर्शन दिखाई दे रहा होगा, इस वाले पोर्शन में प्लस वाला ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। जैसे ही प्लस वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे यहां पर बहुत सारे ऑप्शंस आपको शो हो रहे होंगे। आपको किसी को भी नहीं छेड़ना है, केवल ऑडियो इनपुट कैप्चर इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है और ओके कर देना है। जैसे ही हम ओके करेंगे यहां पर एक पॉपअप मेन्यू शो होगा। अब आपको ये जो डिफॉल्ट करके ऑप्शन है इसको क्लिक करना है और अपने जो माइक है, आपका जो भी माइक है उसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मेरा माइक सैमसंग का टाइप सी वाला है, इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूं। हमारा जो माइक है वो सेलेक्ट हो चुका है। अब हम माइक की ऑडियो में ऑडियो को क्लियर क्रिस्टल कर लेते हैं। उसके लिए ये फिल्टर का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ न्यू पॉपअप मेनू शो होगा। उसके बाद यहाँ पर ये जो प्लस का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। अब बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने शो हो रहे होंगे, आपको अपने काम के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको नॉइज सप्रेशन का एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। मेथड वाले ऑप्शन में जाकर R noise good quality more CPU uses इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोबारा प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और कंप्रेसर वाले इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है और डिफॉल्ट सेटिंग को ही रहने देना है, कोई छेड़छाड़ मत कर देना। तो इस तरह हमारी जो ऑडियो की सेटिंग है वो भी कंप्लीट हो जाती है। अब गेम की स्क्रीन को कैप्चर करने के लिए हम विंडो कैप्चर ये जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करेंगे। उसके लिए सोर्स में जाकर आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोबारा से बहुत सारे ऑप्शन शो हो रहे होंगे, उसमें से आपको विंडो कैप्चर इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है और ओके कर देना है। अभी आपके सामने एक पॉपअप मेन्यू शो होगा, अभी आपको बस ओके कर देना है और ऐसे ही छोड़ देना है। थोड़ी सी बची हुई सेटिंग्स है वो हम आगे कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे कौन कौन से काम हो चुके हैं थोड़ा सा हम रिमाइंड करा लेते हैं। मोबाइल और लैपटॉप की स्क्रीन में हमने DOUWAN APPLICATION को सेलेक्ट कर लिया है। OBS STUDIO APPLICATION को डाउनलोड करके जो इंपॉर्टेंट सेटिंग है उनके साथ इनको इंस्टॉल कर लिया है। अपने माइक को लैपटॉप से भी कनेक्ट कर लिया है और हमारे मोबाइल के जो चार्जर होता है उसकी जो डेटा केबल होती है उसका एक पोर्ट अपने लैपटॉप में और एक पोर्ट अपने मोबाइल में कनेक्ट कर लिया है। और हाँ दोस्तों, आपका जो लैपटॉप है वो इंटरनेट से कनेक्ट होना चाहिए, चाहे वो वाईफाई के थ्रू हो या फिर आपका जो मोबाइल का हॉटस्पॉट है उसके थ्रू हो, लेकिन आपका लैपटॉप अपने इंटरनेट से कनेक्ट जरूर होना चाहिए। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। अब हम अपने लैपटॉप में DOUWAN APPLICATION को इंस्टॉल करेंगे। अब जो हम DOUWAN APPLICATION है जिसको हमने डाउनलोड करके रखा था उसको अपने लैपटॉप में इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको इस पर डबल क्लिक करना है, एक पॉपअप मेनू आएगा, यस करना है। उसके बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने शो होगा। इसमें आपको कुछ सेटिंग कर लेनी है। राइट हैंड साइड के कॉर्नर में जाकर सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, देख सकते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड में कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, उसमें जनरल वाले ऑप्शन पर जाकर मेरी तरह आपको भी इस तरीके की सेटिंग कर लेनी है। उसके बाद आईओएस या एप्पल मोबाइल वाले इस सेटिंग को अपने लैपटॉप में कर ले, जो आपके डिस्प्ले पर दिखाई दे रही है। एंड्रॉइड वाले देख सकते हैं अपनी डिस्प्ले पर इस वाली सेटिंग्स को कर ले। फिर वीडियो वाले ऑप्शन में जाकर ये जो सेटिंग है इसको कर ले, वीडियो को पॉज करके रोक सकते हैं। रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन में जाकर ये वाली सेटिंग कर ले और हार्डवेयर ऑप्शन में जाकर आप अपने लैपटॉप की कॉन्फ़िगरेशन देख सकते हैं। शॉर्टकट वाले ऑप्शन में जाकर आप देख सकते हैं अलग अलग तरीके के शॉर्टकट हैं, वो भी आप अपने यहाँ पर देख सकते हैं। एडवांस में जाकर देख सकते हैं मेरी जो सेटिंग है कुछ इस तरीके से है, इसी तरीके से आपको भी कर लेनी है। और अपडेट सेक्शन में जाकर आप अपनी APPLICATION को अपडेट कर सकते हैं। तो बस दोस्तों इतना ही करना है, DOUWAN APPLICATION की जो सेटिंग्स है वो कंप्लीट हो जाती हैं। तो दोस्तों अब हमारा सब काम कंप्लीट हो चुका है। अब ये जो हमारे मोबाइल चार्जर की डेटा केबल आता है, अब इसका काम, इसका क्या करना है, ये जो डेटा केबल है एक पोर्ट हम कनेक्ट करेंगे अपने लैपटॉप में इस तरीके से, और जो दूसरा पोर्ट है दोस्तों वो कनेक्ट करेंगे अपने मोबाइल से। तो यहां पर देख सकते हैं ये मेरा पोर्ट जो है कनेक्ट हो गया है और अपने लैपटॉप को अपने इंटरनेट से कनेक्ट रखना है। और दोस्तों ये जो वायर्ड हेडफोन है ये मैंने कनेक्ट कर लिए हैं क्योंकि साउंड का आउटपुट भी चाहिए, तो आप चाहे ये वाले कर सकते हो, मैंने तो ये वाले कर लिए हैं, और चाहे आप ये वाले कर सकते हो, मेरे ये रखे हुए थे लेकिन मैंने आपको देखते हुए ये वाले हेडफोन कनेक्ट किए हैं क्योंकि I think ये वाले आपके पास होंगे नहीं, तो मैंने ये नॉर्मल से हेडफोन जो है अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर लिए हैं। तो इतना काम आपको कर लेना है। और दोस्तों ये मेरा बोया का बी वाई एम वन का माइक है, सस्ता मद्दा सा आता है, आप परचेज कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपकी जो वोकल है, जो ऑडियो क्वालिटी है वो थोड़ा सा इंप्रूव हो जाएगी, जो ऑडियंस के लिए अट्रैक्ट करने में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो देख सकते हैं ये बोया का माइक है और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से मैंने इसको यहाँ पर कनेक्ट कर लिया है और यहाँ पर अपने कॉलर पर इस तरीके से मैंने इसको प्लेस कर लिया है। तो दोस्तों बस हमें इतना ही काम कंप्लीट करना है। अब आते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो DOUWAN नाम की APPLICATION इंस्टॉल करी थी इसको यहाँ पर हमें ओपन करना है, यस करना है और इस APPLICATION को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर ये APPLICATION ओपन हो चुकी है और साथ ही साथ हमारे जो मोबाइल में APPLICATION हमने जो इंस्टॉल करी थी इसको यहाँ से भी ओपन करना है और यहाँ पर अभी ये कनेक्ट नहीं है तो इसको दोबारा से यहाँ से इंसर्ट करना है। इंसर्ट करने के बाद आप देख सकते हैं ये जो DOUWAN नाम की APPLICATION है ओपन हो जाएगी। स्टार्ट नाउ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं मेरा जो मोबाइल है और इसकी जो डिस्प्ले है हमारे लैपटॉप में शो हो रही है। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारी जो डिस्प्ले है बिल्कुल प्रॉपर वर्क कर रही है, कोई भी डिले ऐसा देखने के लिए नहीं मिल रहा है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, उसको हमें मैक्सिमाइज कर लेना है और थ्री फिंगर से हमें क्या करना है, हमें आ जाना है अपने OBS studio पर। तो हमारा जो OBS studio दोस्तों यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब हमें यहाँ पर जो प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर क्लिक करके ऑडियो आउटपुट कैप्चर करके ये वाला ऑप्शन और ऐड कर लेना है। हमारा ये जो हेडफोन है इसको सेलेक्ट कर लेना है, तो हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। ये जो वायर्ड वाला हमने जो हेडफोन लगाया था इसको हमने सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर जो दोस्तों विंडो कैप्चर डिवाइस करके ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको डबल क्लिक करना है। फिर यहाँ पर जो विंडो का ऑप्शन है यहाँ पर आपको क्लिक करना है, DOUWAN window capture one plus, क्योंकि मेरा वन प्लस का डिवाइस है इसलिए यहाँ पर वन प्लस शो कर रहा है। इसको आप पर क्लिक कर देना है और ओके कर देना है। उसके बाद ये देख सकते हैं इसका जो फ्रेम है ना अलग अलग भाग रहा है, रेड कलर की जो लाइन है अलग अलग भाग रही है। आपको क्या करना है, इस पर राइट क्लिक करना है, ट्रांसफॉर्म में जाना है, ट्रांसफॉर्म के बाद फिट टू स्क्रीन कर देना है, तो हमारी जो स्क्रीन है वो फिट हो जाएगी। और दोस्तों यहाँ पर जो विंडो कैप्चर ये जो ऑप्शन है इस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद ये जो कैप्चर मेथड करके ऑप्शन है इस पर क्लिक करना और जो विंडोज टेन लिखा हुआ है यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आकर ओके कर देना है। बस हमारा काम खत्म हो चुका है। अब हमें दोस्तों क्या करना है, हमारा जो ये पबजी गेम है इसको यहाँ से हमें ओपन करना है। देख सकते हैं हमारा जो गेम है यहाँ पर भी शो हो रहा है। और दोस्तों अगर आपका साउंड स्पीकर से आ रहा है तो यहाँ पर आपको क्लिक करके इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और जो स्पीकर का साउंड आ रहा है वो आपको हेडफोन पर कनेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो मेरा ऑलरेडी हेडफोन पर कनेक्टेड है, मैं बाहर आ जाता हूं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो प्रॉपर जो एजेस है ना प्रॉपर फिट नहीं हो पा रहे हैं, तो हम उसके लिए क्या करेंगे, ये जो दोस्तों ऑल्ट नाम का ये जो बटन है यहाँ पर हमें इसको प्रेस करे रहना है और अपने कर्जर को ऊपर ले जाना है और इसको ना इस तरीके से ये सेट कर देना है, इस तरीके से ये देख सकते हैं यहाँ पर ऑल्ट को दबाए रखना है, इसी तरीके से ऊपर वाले को कर देना है इस तरीके से। तो हमारी जो डिस्प्ले है ना ये प्रॉपर इस तरीके से सेट करके ऊपर कर देना है। तो इस तरीके से हमारी जो डिस्प्ले है प्रॉपर यहाँ पर लग चुकी है। अब आप बड़े ही आराम से अपना जो गेम है वो प्ले कर सकते हैं। और दोस्तों ये है मेरे बड्स, तो देख सकते हैं ये वाला जो आउटपुट का साउंड है इस ईयरफोन में मेरा आ रहा है। और ये मेरे जो बड्स है अब इनको क्या करूंगा, ये मेरे कनेक्टेड है मेरे मोबाइल से, इनको मैं क्या करूंगा अपने कानों में लगा लूंगा इस तरीके से। अगर आपके पास बड्स है तो अच्छी बात है, वरना जो वायर्ड वाला हेडफोन है वो भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर बड्स लगाने का मेरा रीजन ये है क्योंकि जो मेरे फ्रेंड्स वगैरह हैं उनसे मैं बहुत अच्छे तरीके से कनेक्ट हो सकूंगा और जो माइक लगाया है इससे जो आपको साउंड मेरा सुनाई दे रहा है ऑडियो का वो बहुत ही क्लियर क्रिस्टल सुनाई देगा। तो यानी कि मेरा जो ये बोया का माइक लगा है इससे आपको आवाज की क्लैरिटी बहुत अच्छी सुनाई देगी और जो मेरे बड्स लगे हुए हैं इससे मेरे जो दोस्तों की आवाज की क्लैरिटी है वो मुझे अच्छी सुनाई देगी। तो इसलिए मैंने बड्स का यूज किया है। आउटपुट के लिए यहाँ पर जो ईयरफोन है ये मैंने लगा दिया है, इससे क्या होगा जो मेरा आउटपुट है वो भी मुझे प्रॉपर मिलता रहेगा। तो बस दोस्तों इतना सा ही तामझाम करना है। अब हमें क्या करना है, अपने जो गेम है यहाँ पर प्ले करता है। तो यहाँ पर ऑलरेडी मैंने एक सीन बनाकर रखा था ये वाला, तो यहाँ पर मैं इसको कैप्चर कर लेता हूं। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मेरा सीन कुछ इस तरीके से बना हुआ है। यहाँ पर मैंने ओवरले लगाई हुई है और यहाँ पर मैंने जो अपना कैमरा है वो यहाँ पर प्लेस कर दिया। देख सकते हैं ये मेरा कैमरा लगा हुआ है और यहाँ पर सर्कल में जो है मेरी जो फेस है वो शो हो रहा है और नीचे मैंने थोड़ी सी एक ओवरले लगा लिया, आप भी लगा सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ओवरले वगैरह लगाना नहीं आता है और जो सर्कल में मैंने कैमरा लगाया है वो लगाना नहीं आता है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, अगली वीडियो में उसी से रिगार्डिंग बना दूंगा। तो चलिए दोस्तों अब मैं थोड़ा सा गेम खेलकर दिखा देता हूं। तो यहाँ पर थोड़ा सा और ऑप्शन है वो भी मैं आपको बता देता हूं। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्ट स्ट्रीमिंग करके एक ऑप्शन है, एक स्टार्ट रिकॉर्डिंग करके एक ऑप्शन है। तो यहाँ पर स्टार्ट स्ट्रीमिंग करके एक ऑप्शन है, वहां से आप ऑनलाइन जाकर प्ले कर सकते हैं गेम को। लेकिन मैं स्टार्ट स्ट्रीमिंग नहीं करूंगा क्योंकि मेरा जो नेट है वो स्लो है। लेकिन अगर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओगे कि स्ट्रीमिंग का भी एक वीडियो बना दो तो उससे रिलेटेड भी मैं आपको वीडियो बना दूंगा। अभी मैं रिकॉर्डिंग करके आपको दिखा देता हूं इसकी क्लैरिटी क्वालिटी किस तरीके की आती है। तो यहां पर आप देख सकते हैं स्टार्ट रिकॉर्डिंग करके जो ऑप्शन है इसको यहां पर हम इस तरीके से स्टार्ट कर देते हैं। तो हमारी जो रिकॉर्डिंग है वो प्रॉपर अब होने लग गई है। तो यहां पर चलिए थोड़ा सा मैं यहां पर प्ले करके दिखा देता हूं। यहां पर मैं अपना कैमरा भी ठीक ठाक कर लेता हूं। यहां पर ऑलरेडी गेम शुरू हो चुका है दोस्तों। गया एक, आप यहां पर देख सकते हैं फ्रेम रेट वगैरह भी कैसे आ रहे हैं। तीन को किल कर दिया है। तो इस तरीके से बहुत ही आसानी से आप अपना जो गेम प्ले है वो कर सकते हैं। आप यहां पर तो इस तरीके से अपना जो गेम प्ले है वो आप यहां पर कर सकते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं कि मेरे जो फ्रेम रेट है वो कैसे आ रहे हैं कैसे नहीं आ रहे। तो तो यहाँ पर दोस्तों अभी मैं थोड़ा इसको रोक देता हूं और यहाँ पर मैं अपनी जो रिकॉर्डिंग है वो भी स्टॉप कर देता हूं। तो आई थिंक दोस्तों ये वीडियो आज आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, क्योंकि यहाँ पर आज मैंने आपको बहुत ही सस्ता जुगाड़ बताया है कि अगर आप गेम लवर हो, पबजी लवर हो, तो किस तरीके से मिररिंग करके आप अपने गेम को प्ले कर सकते हैं और youtube और अदर सोशल साइट्स पर भी डाल सकते हैं, अर्निंग कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा। अगली वीडियो में दोबारा से मुलाकात करते हैं, जब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।